मूवी का नाम है दे नेगोशियेशन जिसे IMDB की 6.6 की रेटिंग मिली है तो लेट स्टार्ट विद दे मूवी सेरेना एक इंस्पेक्टर है जो क्राइसेस नेगोशियेशन टीम में एज अ नेगोशियेटर काम करती है नेगोशियेटर याने क्रिमिनल्स और पोलिस या गवर्मेंट एजनसी के बीच की मिडल मैन जो सिचुएशन को हैपी एंडिंग देने की कोशिश करती है आज भी अचानक उसे सुप्रिडेंटर बेनी के कहने पे एक क्राइम सिन पे क्रिमिनल्स के साथ नेगोशियेशन करने के लिए इमर्जनसी में बुलाया गया है इस क्राइम मिशन को कैप्टन औरलीन लीड कर रहे है दो रॉबर्स ने दो लोगों को होस्टेज बनाया है जिसमें एक आदमी है और एक आवरत है दोनो रॉबर्स थाइलन के है तो वो इंगलिश समझते है रॉबर्स हेलिकॉप्टर की डिमांड कर रहे है सेरेना का आना औरलीन को पसंद नहीं सेरेना उनसे सिर्फ आदा घंटा मांगती है मगर सेरेना रॉबर्स के साथ नेगोशेट कर रही होती है कि तभी औरलीन एटेक करने का ओर्डर देता है पोलिस के एटेक में रॉबर्स के साथ वो दोनों होस्टेज भी मारे जाते है जिससे डिप्रेस होके सेरेना औरलीन को अपना रेजिकनेशन देती है मगर वह एकसेट नहीं करता उल्टा वो उसे कुछ दिनों के लिए छुट्टी पे भेज देता है या थाइलेंड में कुछ लोग टोनी नाम की रिपोर्टर को किड्नेप करते है और उन गुंडों का बॉस है मैक्स यहां सेरेना घर में रिलेक्स कर रही होती है के सुप्रिडेंटन बेनी उसके घर आता है और उसे कहता है के उसकी जरूरत आ पड़ी है तो वो उसे जबरदस्ती अपने साथ एक आलिशान कंपनी में लेके जाता है जहां एक रूम में एक आडियो वीडियो एक्यूप्मेंट का सेटप लगाया गया है और वहाँ पे पोलिस कमिशनर फिलिप्स और नैशनल सिक्यूरिटी एजनसी का सेक्रेटरी गौंग भी होता है सेरेना को कुछ समझ में नहीं आता और कोई उसे बताना भी नहीं चाता सेरेना को क्रिमिनल के साथ नेकोशेशन करने डाइरेक्ट चेर में बिठाया जाता है सेरेना को यह भी पता नहीं कि किसके साथ उसे क्या बात करनी है मिशन की इंचार्ज मेगन उसे बताती है कि explain करने का वक्त नहीं है अब सामने रखे monitor पे वो आदमी दिखता है जो Serena को अपना introduction देता है कि उसका नाम Max है Serena भी उसे अपना introduction देती है और उससे कहती है कि वो negotiation team में है Max Serena को उसकी beauty measurements पूछता है मगर Serena बीच में ही video call cut करती है क्योंकि वो जानना चाती है कि matter क्या है और वो किसके साथ deal कर रही है अब वो secretary के पास आके उससे कहिती है कि situation की details वो उससे दे अब Max फिर से call करता है तो इस बार Megan call pick करती है Serena ने Max का call आदे में cut किया था तो इस बात का Max को गुस्सा आया है वो camera में एक hostage दिखाता है वो hostage कोई और नहीं बलकि captain Orlean होता है उसे देखके Serena शौक होती है Max औरलीन के सर पे gun टिका के trigger दबाता है मगर bullet नहीं होने की वज़ा से fire नहीं होता अब Serena फिर से monitor के सामने आके बैठ जाती है और उसे अपनी beauty measurements बताती है 34, 24, 35 Max उसे देखके हसते हुए बोलता है कि तुमें देखके लगता नहीं तो उस पर Serena उससे कहती है कि जूट लग रहा है तो मेरे साथ date पे चलो अब Max उससे कहता है कि हम दोनों के बीच बातचित हो सकती है मगर कोई जूट नहीं चलेगा Max उससे पुछता है कि रूम में और कौन-कौन है Serena उसे बताती है कि Commissioner के साथ Megan भी है वो Gong का नाम नहीं बताती Serena Max से पुछती है कि Hostages को छोड़ने के लिए उसकी demand क्या है तो Max उससे बोलता है कि जल्दी पता चल जाएगा इतना कहिके वो call cut करता है Megan Serena से कहिती है कि Crime Investigation करने Reporter Tony Thailand गया था जहां उसे किड्नेप किया गया Tony Korean Daily Newspaper के लिए काम करता है वो बताती है कि Max एक International Criminal Gang का लेडर है जो South East Asia में active है Tony की रियाई को लेके Negotiation करने के लिए Captain Orlean को Thailand भेजा गया था मगर उसे भी किड्नेप किया गया और Max ने ही demand रखी थी कि वो सिर्फ Serena के जरीए ही बात करेगा इसलिए Serena को Emergency में बुलाया गया Serena समझ नहीं पाती कि Max ने उसे ही क्यूँ Choose किया मीडिया से यह किड्नेपिंग की बात चुपाई गई है Defense Department Max के Naka Island पे Attack करने की सोच रहा है मगर वो area pirate और militant से भरा है और उनके हिसाब से इसी island पे Max ने hostages को रखा है जो officially Thai territory है तो जल्दी ही hostages को छुडाने के लिए Operation शुरू किया जाएगा मगर उसके लिए थोड़ा वक्त लगेगा और Commissioner चाते है कि Serena Max को बाच्चित में फसा के वक्त निकाले और वो वक्त है 14 hours का Serena को समझ में नहीं आता इतने घंटे वो Max को कैसे engage रखेगी अब Serena Commissioner से कहती है कि उसकी team को बुलाया जाए या Military Operation शुरू हो जाता है एक प्लेन में बैटके Commandos आइलेंड की तरफ निकल पड़ते है दुसरी और Serena Max के बारे में information इखटा करने लगती है तो उसे पता चलता है कि Max भले Korea में पैदा हुआ हो मगर अब वो UK का citizen है जहां उसका नाम Richard है Investment Program के जरिए उसे किस तरह के मर्द पसंद है तो उस पर Serena उसे कहिती है कि उसे honest मर्द पसंद है जैसे कि वो है Max उससे पुछता है कि वो कैसे कह सकती है कि वो honest है तो Serena उससे कहिती है कि उसे लोगों को पैचानने की God Gift है Serena Max से कहिती है कि वो चाती है के इस मुलाखात की ending happy हो Max उससे कहता है के उसे नहीं लगता ending happy होगी अब Max मुद्दे पे आता है और सेरेना से कहता है के वो Korean Daily के CEO Jordan से मिलना चाता है वो भी एक घंटे के अंदर Jordan को Golf Club से उठा के उस building में लाया जाता है वो बिचारा Confuse होता है के मामला क्या है कमिशनर उसे brief में आइडिया देते है तो अब Jordan को उसी Golf के कपड़ों में कैमेरा के सामने बिठाया जाता है Max Jordan से कहता है कि उसने उसके एक employee को किड्नेप किया है क्या वो ये जानता है Jordan Max से कहता है कि क्यों नहीं वो टोनी को अच्छी तरह जानता है Max कहता है कि employee किड्नेप होने के बावजूत आपके paper में ये news नहीं छपी तो डरते हुए Jordan उससे कहता है कि पोलिस का वैसे order था Max Jordan से उन highlight news के बारे में पुछता है जो टोनी ने cover किये थे Jordan भी धड़ा-धड टोनी का bio data उसके सामने पढ़ता है मगर Max जब Jordan से पुछता है कि टोनी कितनी शराप पीता है तो Jordan हरवड़ा जाता है Max Jordan के golf के कपड़े देखके उससे पुछता है कि तुमारा एक employee किड्नेप हुआ है और तुम मज़े से golf खिल रहे हो तो Max समझ जाता है कि टोनी ना ही Jordan का employee है और ना ही वो Korean Delhi में काम करता है तो अब Commissioner टेक ओवर करते है वो Max से पुछते है कि अपनी डिमांड बताओ तो उस पर Max बहुत गुसा होता है वो टोनी के सर पे गंद रखके Jordan से पुछता है कि क्या टोनी उसका employee है Max Jordan से कहता है कि अगर उसने जवाब नहीं दिया तो वो उसकी family को भी kidnap करेगा डर के मारे Jordan मान जाता है कि टोनी उसका employee नहीं है अब Max Serena से कहता है कि हम दोनों के बीच तय हुआ था कि कोई जूट नहीं बोलेगा और फिर भी तुमने जूट बोला दरसल यह बात तो Serena को भी पता नहीं होती Max उससे कहता है कि तुमने जूट बोला अब सजा तो मिलेगी इतना कहिके वो Captain Orlin को शूट कर देता है Serena की आखों में पानी आ जाता है वो Max को गाली गलोच करती है तो Max गुसा होता है मगर कमिशनर कॉल कट कर देता है Serena मेगन से पुछती है के टोनी असलियत में कौन है मगर मेगन जवाब नहीं देती तो Serena कमिशनर से भहस करती है तो Serena को रूम के बाहर निकाला जाता है अब उसकी जगा NIS के दो एजेंट्स लेते है वह टेररिस्ट और पाइरेट को सब तरह के आम्स और वेपन बेचता है Serena को इसी बात का दुख है कि यह सब बाते उससे चुपाई गई मगर यह कोई नहीं जानता कि आखिर Max चाहता क्या है तो अब Serena मिशन छोड़ना नहीं चाहती तो वह अपनी टीम से कहिती है कि वह अपनी तरब से इस मिशन को हैंडल करेंगे और Max को पकड़ेंगे मगर बेनी को समझ में नहीं आता Thailand जाके Max को कैसे पकड़ा जा सकता है Serena अपनी टीम को Max के बारे में सब information निकालने को कहिती है यहां रूम के अंदर Max के सामने बैटे हुए agents Max से कहते है कि हाँ Tony NIS का agent है वह उसे धमकी देते है कि उसकी एक गलती उसे NIS के हातों मारेगी तो बेटर है वह Tony को छोड़ दे वह Max से यह भी कहते है कि वह उसकी शांगरिला कमपनी के बारे में जानते है उसे बाकी criminal organizations की जो भी information है वह NIS को दे तो वह उसे छोड़ देंगे तो Max उन्हें गाली दे के वहां से निकल जाने को बोलता है वह उनसे कहता है कि वह सिर्फ सेरेना के जरिये बात करेगा दूसरी और सेरेना को पता चलता है कि Max दुनिया भर के terrorist को वेपन बेचता था पात साल पहले वह गायब हुआ Max Korean Weapons South Asia में बेचने के लिए जाना जाता है अब उनके सामने सवाल उटता है कि Max को इतनी quantity में Korean Weapons कोन सप्लाई करता था यह काम कोई बड़ा official ही कर सकता है यह Max टोनी को मारने के लिए गन उठाता है तो एजन्ट उससे कहते है कि वो बेशक टोनी को मार दे उन्हें कुछ फरक नहीं पड़ता मगर इसके बाद वो Max को मारने आएंगे तो अब Max नए होश्टेजेस को बुलाता है जो एक family है जिसमें 7-8 साल के दो बच्चे भी है वो देखके सब डर जाते है Max एजन्ट से कहता है कि उसके पास सिर्फ टोनी नहीं बल्कि और भी होश्टेजेस है वो उनसे कहता है कि सेरेना को ले के आओ वरना वो टोनी का गला काट डेगा इतना कहके वो फोन कट कर देता है यहां कमांडोच नाका आइलंड के पास समुंदर में उतरते है और बोट से आइलंड की तरफ निकल पड़ते है दूसरी और सेरेना को रूम में बुलाया जाता है तो वो कंडिशन रखती है कि वो अकेली रूम में रहेगी और Max से नेगोशेट करेगी अब Max वापस कॉल करता है सेरेना उससे कहिती है कि उसे जानकारी नहीं दी गई थी जिसकी वज़से औरलीन को अपनी जान गवानी पड़ी तबी वो होस्टेज बच्चा Max को ब्रदर कहके बुलाता है जिससे Max इमोशनल हो जाता है उसके इसी इमोशन्स को कॉम्पिटर का यूमन इमोशन सौफ़वेर पकड़ लेता है और इस बात को सेरेना का असिस्टन्ट उसे यह सब बताता है तो अब सेरेना भी जान जाती है कि Max एक इमोशनल इंसान है Max अब फैमिली में से मर्थ को छोड़के बाकी को दूसरी रूम में बेचता है सेरेना मैक्स से पुछती है कि उसने उसे वापस क्यों बुलाया वो उससे कहता है कि वो नाइन इलेक्ट्रिक के ओनर गैरी से मिलना चाता है वो नाम सुनके सब शौक होते है Max सेरेना से कहता है कि उसे बुलाओ तभी तुम्हें पता चलेगा कि मैंने तुम्हें वापस क्यों बुलाया वो उसे एक घंटे का वक देता है सेरेना को पता चलता है कि जिस शांगरीला कमपनी का प्रेसिडंट मैक्स था उस कमपनी को सेटप गैरी ने कराया था मगर कुछ सालों बात गैरी ने अपनी उसमें से इन्वाल्मेंट बन कर दी थी वेपन बेचने से जो पैसा आता था वो शांगरीला के अकाउंट में चला जाता था शुरुवात में गैरी ने उस कमपनी का इस्तमाल वेपन बेच की मिलने वाली दलाली को छुपाने के लिए किया और गैरी ने ही मैक्स को यूके की सिटिजन्शिप दिलवाई थी मगर जब मैक्स ने अकेले नाका आइलंड से अपना अलग कारो बार शुरू किया तो उनकी पार्टनर्शिप तूड गई जिस पर गैरी ने एनाइस को मैक्स की टिप दी जिसके बदले उसे टैक्स में 50 मिलियन का एक्जेम्शन भी मिला था और काले धंदों से क्लीन चीड भी मिली मतलब गैरी ने मैक्स से दगावाजी की थी सेरेना फॉरेन इन्वेस्टिकेशन ओफिसर से पूछती है के अब गैरी कहा है वो उससे कहता है के इसी बिल्डिंग में इनफेक्ट हम उसके ओफिस में है जो गैरी की वेपन लैब है और गैरी ही इस पूरे ओपरेशन का फंडिंग कर रहा है अब हमें एक VIP रूम में बैटे गैरी एनाइस का डेप्यूटी चीफ पार्क और एर फोर्स कमांडर जेफरी दिखते है तबी वहाँ पे एनाइस चीफ हेंडरी आता है गैरी हेंडरी से कहता है के वह सब संभाल लेगा एर कमांडर बताता है के चार घंटे में नाका आइलेंड में ओप्रेशन शुरू होगा दूसरी और बेनी को जॉर्डन से पता चलता है के एनाइस के डेप्यूटी चीफ के कहने पे जॉर्डन ने टोनी को जूटी आइडेंटिटी दी थी तो अब सेरेना समझ जाती है के इतने उपर तक एनाइस इस केस में इनवल है तो या ओप्रेशन मामूली नहीं अब जैसे मैक्स ने डिमांड रखी थी वैसे गैरी को कॉल रूम में लाया जाता है गैरी सेरेना को बताता है के मैक्स एक अकलमन बिजनेसमेन है ना कि मामूली किड्ने पर कभी मैक्स का कॉल आता है गैरी उससे पुछता है कि यह सब करने की क्या ज़रूरत है मैक्स गैरी से कहता है कि शांगरिला का बैंक अकाउट जो ब्लॉक किया गया है उसे एक्टिवेट करे गैरी कहता है कि वो उसे अभी एक्टिवेट कराएगा अब मैक्स गैरी से पुछता है कि उसने मेरलीन को क्यों मारा गैरी उससे कहता है कि वो किसी मेरलीन को नहीं जानता तो मैक्स उसे याद दिलाता है कि 10 दिन पहले कुछ रॉबरर्स ने दो लोगों को होस्टेज रखा था उसी में जो लड़की थी वही मेरलीन है यह वही केस है जो फिल्म के शुरुआत में हमने देखा था सेरेना को भी वह इंसिडन्ट याद आता है मगर ग्यारी कुछ भी न जानने का ढोंग रचाता है वह मैक्स को softly धमकी देता है कि वह जो कुछ कर रहा है उसकी वज़ा से उसकी जान जा सकती है तो अब मैक्स भी serious होता है वह सेरेना से पूछता है कि क्या उसे वह hostage case याद है क्योंकि वह उस वक्त crime scene पे थी और negotiation failure होने की वज़ा से मेरलीन की जान चली गई थी सेरेना कहती है कि वही दो लोग उन painting के मालिक थे जो उसमें मारे गए मैक्स कहता है नई मालिक अभी भी जिन्दा है और तुमारे पासी बैटा है मतलब उन किम्ती painting का मालिक गैरी था अब मैक्स फिर से गैरी से पुछता है कि उसने मेरलीन को क्यों मारा Gary साफ मना करता है कि उसे ऐसे किसी चीज़ के बारे में पता है Serena Max से पूछती है कि उसे ऐसा क्यों लगता है कि Gary ने Marilyn को मारा Max कहता है कि Marilyn Gary की personal secretary थी जो उसके account को देखती थी उसके सब secret जानती थी उसी ने Marilyn को Gary से introduce किया था Gary अपने illegal weapons के dealing से आये हुए पैसो को उन बहत किमती paintings में invest करता था मतलब उन पैसो से वो paintings खरीदता था एक-एक painting दस-दस billion की होती थी और उन paintings को foreign countries से Korea लाके इस तरह legally काले पैसे का money laundering करता था किसी को शग भी नहीं होता था अब Max उन्हें एक audio recording सुनाता है जिससे पता चलता है कि उन पैसो से Gary पूराने fighter jets खरीद के उन्हें नए बता के NIS chief, deputy chief और air commander के approval से Korean government को बेचना चाता था क्योंकि किसको jet fighter का knowledge है कि क्या पूराना है और क्या नया और public को क्या पता चलता है billion से और billion सबका इसमें share था अब वो audio सुनके room में बैटे सभी शौक होते है कि उनके देश में इतने level तक का corruption चलता है यह audio recording Gary ने ही की थी क्योंकि वो हर बात का सबुत रखता है VIP room में बैटा Henry भी यह सब सुनता है और शौक होता है Max Serena से कहता है कि इस सबुत की मदद से क्या वो उन लोगों को arrest कर सकती है Serena कहती है कि audio clip को court में सबुत नहीं माना जाता और ऐसे बड़े case में तो बिलकुल ही नहीं तो अब Max NIS chief Henry को call room में लाने को कहता है वो सुनके Henry के चेरे पे डर फैल जाता है Max कहता है कि एक घंटे के अंदर Henry नहीं आया तो वो सब hostages को मार देगा VIP room में Gary लोटता है तो Henry Gary पे गुसा होता है और कहता है कि जब तक Max मर नहीं जाता और सब सबुत हासिल नहीं किये जाते कोई room छोड़के नहीं जाएगा यहां सेरेना अपने टीम के साथ मिलके Marilyn का बायरटा निकलती है मगर उसे Marilyn और Max के बीच का connection पता नहीं चलता गौंग आके सेरेना से जूड बोलता है कि हेंडरी प्रेसिडेंट के साथ मीटिंग में बिजी है तो वा आ नहीं सकता दुसरी और बेनी को तैकिकात से पता चलता है कि कैप्टन औरलीन भी उनके साथ मिला हुआ था और उनसे रिश्वत लेता था इसलिए उस रॉबरी के केस में उसने जरूरत नहों होने पर भी अटेक करके सब को मार दिया क्योंकि वो रॉबरर्स पकड़े जाते तो सच्चा ही भार आती कि वो एक प्लैन क्राइम है जिसमें पेंटिंग को चुराने का फार्स बना के मेरलीन को मारना तय हुआ था इसलिए उस दिन क्राइम लोकेशन पे सेरेना को देखके औरलिन डिश्टर्ब हुआ था कमिशनर सेरेना को बुला के कहते है कि कैसे भी करके मैक्स को बाच्चित में लगा के दो घंटे निकालो तब तक कमांडोज उसके आईलन टक पहुँच जाएंगे सेरेना समझ जाती है कि उसे भी करप्शन का हिस्सा बनाया जा रहा है सेरेना मैक्स से कहती है कि हेंडरी आउट अफ रीच है तो कांटेक्ट नहीं हो पाया तो अब मैक्स टोनी को मारने के लिए गन उठाता है सेरेना मैक्स से कहती है कि वो जिन लोगों से लड़ रहा है वो बहुत बड़े है, उनसे ऐसे जिता नहीं जा सकता, उन्हें सबुतों से ही हराया जा सकता है मैक्स कहता है, कि अगर तुम उनके अगेंश्ट एक्षन लोगी, तो तुमारा जौब चला जाएगा सेरे ना उससे कहिती है कि सब सबुतों को छाना जाएगा और उन लोगों को कोर्ट में खड़ा किया जाएगा अगर पेंटिंग के ओनर की लिष्ट मिली तो सबुत मिल जाएगा क्योंकि उस billion dollar पेंटिंग के ओनर वो चार लोग है Max Commissioner को बुला के पुछता है कि क्या इतना सुनने के बाद उसने Gary को इंट्रोगेट किया था वो हां कहता है Max Commissioner से पुछता है कि क्या वो Marilyn का case फिर से open करेगा Commissioner guarantee देता है कि वो case open करेगा Max उससे पुछता है कि क्या वो उसका official statement है Commissioner हां कहता है तभी control room में पता चलता है कि यह सब बाच्चित social site पे live stream हो रही है दुनिया उसे देख रही है वो सब देखके सब हडबडा जाते है Commissioner को लग रहा था उसका promise चार दिवारों में रहेगा मगर उसे पूरी दुनिया देख रही थी अब मीडिया में भी यह news live चलने लगती है कि कैसे kidnapping हुई और कैसे conspiracy चल रही है streaming थाय के server से हो रही है Commissioner जनता के सामने promise करके पूरी तरह first जाता है Serena Max से कहती है कि अगर वो इस तरह trick करेगा तो वो उसकी कोई मदद नहीं करेगी तो Max उस पे घुसा होके बोलता है कि ना उन्होंने Gary को interrogate किया ना available होने के बावजुद Henry को ला पाए वो उसे trick कर रहे है Max टोनी को जखमी करता है अब Max डायरेक्ट Henry से कहता है कि एक घंटे के अंदर अगर वो उसके सामने नहीं आया तो वो टोनी के साथ सभी होस्टेजेस को एक एक करके मार देगा वो सुनके Henry Gary को फसाने का प्लैन करता है कि वो ही corruption के पिछे मेन आदमी है अब वो commandos को attack करने का order देता है भले Max के साथ होस्टेजेस मारे जाए दूसरी और बेनी वो robbery वाले crime scene पे पहुचता है जहां Marilyn रहा करती थी वहां उसे एक orphanage का photo दिखता है जिसके सामने कुछ बच्चे खड़े है यहां Gong Max के island पे attack की तयारी करता है सेरेना समझ जाती है कि अगर ऐसा हुआ तो होस्टेजेस मारे जाएंगे मगर Gong को बड़े लोगों की पड़ी है वो उससे कहता है कि यह NIS का operation है तो वो उससे दूर रहे तो अब सेरेना Gong को धमकी देती है कि वो Max को इस military operation के बारे में inform करेगी यहां orphanage में तैकिकात करने पर बेनी को पता चलता है कि Marilyn Max की छोटी sister थी और photo में दीख रही building orphanage की पूरानी building है जो अब खंडर हो चुकी है बेनी यह बात सेरेना को message करता है Max सेरेना से कहता है कि अब उसने यह mission आदे में छोड़ा तो वो लोग भी छूट जाएंगे और शायद वो लोग उसे भी मार दे इसले वो now और never की situation में है यहां commandos max के अड़े पे attack करते है और वह max के लोगों को एक एक करके मारते है सेरेना अपनी तरफ से पूरी कोशिश करने लगती है कि max hostages को छोड़ दे दूसरी तरफ commandos हेंदरी के कहने पे max की main building पे attack करने जाते ही है के तभी बहुत बड़ा blast होता है और building पूरी तरह तहस नैस हो जाती है max का call cut होता है वह देखके सेरेना सुन हो जाती है VIP room में सभी रात की सास लेते है तभी call room में बैटी सेरेना की नजर monitor पे जाती है जिसमें max की last image है वह देखके उसे strike होता है के अगर max का अड़ा Thailand में है तो वहाँ खिडकी से sunlight आना चाहिए क्योंकि जब Korea में शाम के 7 बज रहे है तो Thailand में 5 बज रहे होंगे क्योंकि 2 घंटे का difference है मगर फिर भी 5 बजे max की room में इतना अंधेरा क्यों है मतलब साफ है max Thailand में नहीं बलकि Korea में ही कई है और वह जिन्दा है उन्हे max की अपने आदमियों के साथ एरपोर्ट से आने की वीडियो भी दिखाई देती है दुसरी और बेनी तैकिकात करते करते उस पूराने और्फनेच पहुँचता है जहां उसे कैप्टन और्लीन की लाश दिखती है मतलब max उसी और्फनेच को अपने मिशन के लिए इस्तमाल कर रहा था और सभी होस्टेजेस भी सेफ होते है मगर वहां max नहीं होता VIP रूम में सभी ओपरेशन के सक्सेस को सेलिब्रेट करते है गौंग उन्हें फोन करके max के जिन्दा होने की बात बताने जाता है मगर वह फोन नहीं उठाते दूसरी और max अपने आदमियों के साथ उसी बेल्डिंग में आता है वह अपने आदमियों को वापस लोटने को कहता है और खुद VIP रूम की और निकल पड़ता है और सब को मारते हुए रूम के अंदर पहुँच जाता है यहां स्वैट की टीम बेल्डिंग को चारा और से घेर लेती है max ने अपने बदन पे बॉम्स का जैकेट चड़ाया है जिसका डिटोनेटर उसके हाथ में है सबसे पहले तो वो गैरी को शूट करता है अब उन बचे हुए तीनों को वो पुछता है कि क्या वो उसके साथ मरने के लिए तयार है अब max डिटोनेटर उठा के अन करता है वो बटन दबाने वाला होता ही है कि रूम में सेरेना आती है वो उसे वहाँ से जाने के लिए कहता है सेरेना उससे कहती है कि वो जान चुकी है कि मेरलीन उसकी सिष्टर थी और वो उसे बचा नहीं पाई और अपनी सिष्टर का बदला लेने का शायद max के पास यही रास्ता था अब max उसे सच्चा ही बताता है कि उसी ने मेरलीन को सबुत इखटा करने के लिए गैरी के पास भेजा था क्योंकि max और मेरलीन आगे की जिन्दगी शान्ती से गुजरना चाते थे और वो तभी possible था अगर वेपन डिलिंग में इन्वाल लोगों को हमेशा के लिए जेल भेज दिया जाए जो max को क्रिमिनल साबीत करके एना इस के जरीये मारना चाते थे मेरलीन ने गैरी के लैपटॉप से उसके पूरे काले कारनामों का डेटा तो चूराया मगर pen drive max को देने के बाद वो मारी गई max यह सब सेरेना को बता रहा होता है के सामने की बिल्डिंग से स्वेट के स्नाइपर max को टारगेट करते है मगर सेरेना उनके बीच खड़ी होती है और उससे कहती है के वो उसे एक चांस दे ताकि वो उन लोगों को कोट में खड़ा कर सके मगर max हेंदरी पे गन तानता है के तबी स्नाइपर गोली चला के max को शूट करते है max on the spot मर जाता है मगर सेरेना जान जाती है के max के हातों में रखा detonator आफ था एक वीजूल से पता चलता है के max भी नहीं चाता था के सबुत लाने के लिए वो मेरलिन को risk में डाले मगर मेरलिन अपने भाई के साथ शांती से रहना चाती थी और उसके लिए वो कुछ भी करने को तयार थी अब हेंडरी उस VIP रूम से भागके अपनी कार में बैटता है मगर तबी सेरेना उसके पास आके उसे धमकी देती है के वो उसे एरेश्ट करके कोर्ट में खड़ा करेगी अब सेरेना मैक्स और मेरलिन के ग्रेव के सामने बेनी के साथ बैटके वो पेंडराय उभार निकालती है जिसमें मेरलिन ने सब सबुट डेटा के जरिये सेव किये है सेरेना कोर्ट में हेंडरी, पार्क और जेफरी के खिलाफ वो सब सबुट पेश करती है और खुद ओथ लेती है कि इस करप्शन के केस में वो जो कुछ बोलेगी सच बोलेगी और सच के सिवा कुछ नहीं बोलेगी मुवियां खतम होती है